Hello, good morning, my name is Shivam Singh and you are very welcome to phymath learning channel. ठीक है, तो ये video है about the RRB NTPC कि RRB NTPC का एग्जाम कैसे अटेम्प्ट करना है। अगर आपका एग्जाम काफ़ी अभी ले, अभी लेट है तो उसकी प्रिपरेशन कैसे करनी है, या फिर बहुत शॉर्टेस्ट टर्म में है तो उसकी प्रिपरेशन कैसे करनी है और कम से कम टाइम में आपको मैक्सिमम output कैसे देना है। ठीक है, और क्या गलतियाँ आपको नहीं करनी है एग्जाम में। ठीक है, सब कुछ डिस्कस करेंगे इस video में। और उससे पहले मैं अपना इंट्रोडक्शन दे दूँ। My name is Shivam Singh and I have attempted for RRB in two thousand, uh, 2018 for, uh, RRB JE. ठीक है, तो उस टाइम मैंने फर्स्ट स्टेज में I have mark, I have scored about 78 marks out of 100। ठीक है, तो पहले स्टेज की बात करेंगे इसमें, इस video में कि पहला स्टेज कैसे क्रैक करना है, क्योंकि वही यार रिसेंट में तो वही मेन मुद्दा हमारा है। ठीक है, तो जो जहाँ तक मैं जानता हूँ कि जो RRB JE का पैटर्न था और जो कि RRB NTPC का पैटर्न है ऑलमोस्ट सेम है, उसमें कोई डिफरेंस नहीं है। बस, बस डिफरेंस एक ही चीज़ में है कि अगर RRB JE में जो था सीटें 1/3 थी, इसमें 35,000 सीटें हैं तो उसमें 13,000 के पास आसपास सीटें थी, अबाउट 1/3 से थोड़ी ज़्यादा। ओके, तो सब कुछ पहले कंपेयर कर लेते हैं। देखिए, जो RRB JE था वो भी hun-, nine, 100 marks का था 90 मिनट्स में, और आर-, जो NTPC है वो भी 100 मार्क्स का है इन 90 मिनट्स। दोनों में जो मैथ आई थी वो 30 मार्क्स की थी दोनों में। रीजनिंग जो थी RRB JE वाले में 25 मार्क्स की थी, जबकि RRB NTPC में 30 मार्क्स की। यहाँ हल्का सा डिफरेंस नहीं, बहुत इसको बड़ा नहीं मानेंगे। और जो जी के वाला सेक्शन था, जी के वाला, जी के वाला सेक्शन ऑलमोस्ट सेम था, पैटर्न भी सेम था, सिलेबस भी सेम था। RRB JE में जो था forty five, 45 marks का था और NTPC में 40 मार्क्स का है। ठीक है, तो इतना है। और मैं, मैंने जो स्टडी फॉलो अप की थी वही मैं आपसे डिस्कस करूंगा, क्योंकि मैंने भी करीब एक ही महीने के आसपास तैयारी की थी RRB JE के लिए और बड़े आसानी से क्लियर हो गया था यार। और मुद्दा देखो यार, इसमें स्कोर करना बहुत, स्कोर हाई करना पहले स्टेज में ना बहुत ज़रूरी है। इसका मेन रीज़न ये है कि अगर आप पहले स्टेज में हाई स्कोर कर दोगे तो जो दूसरा स्टेज होगा ना, आप सारी कैटेगरी के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। कैटेगरी मतलब जो पोस्ट है उसमें सारी कैटेगरी आप एलिजिबल रहेंगे पहले अगर स्टेज के थ्रू, तो आपका जो सी बी टी 2 होगा या फिर नेक्स्ट स्टेज जो होगा उसमें आपके लिए कंपटीशन कम हो जाएगा, क्योंकि जो हाईएस्ट कट ऑफ जिसकी जाएगी जिस कैट पोस्ट के लिए उसमें कम बच्चे होंगे। ठीक है, और आप उसमें होते हैं तो कंपटीशन कम है, ऑब्वियस सी बात है। ठीक है, इसी इन्हीं मुद्दों पर बात करेंगे। ठीक है, अब बात करते हैं कि हमें स्कोर अच्छा करना कैसे है। तो सबसे पहले आप बात आप ध्यान दीजिए, जो मैथ का सेक्शन NTPC में 30 मार्क्स का है एंड जो रीजनिंग का सेक्शन है वो भी 30 मार्क्स का है, मतलब वो 60 मार्क्स में रीजनिंग एंड मैथ है। तो ये सबसे बड़ा चंक है, ये जान लीजिए, ये सबसे बड़ा और सबसे इंपॉर्टेंट चंक है। मैक्सिमम लोग जो कवर अप करते हैं ना, इसी में ही कवर अप करते हैं 60 मार्क्स में ही, जो रीजनिंग और एप्टीट्यूड है। और जो जी, जो सेक्शन होता है जीके का, उसे बहुत स्कोर आप नहीं कर सकते हो, आप कितना भी पढ़ लीजिए उसमें आप स्कोर बहुत अच्छा नहीं कर पाएंगे। इतना, इतना मैं जानता हूँ, मेरा एक्सपीरियंस है। जैसे मैंने दिया था लास्ट ईयर, लास्ट क्या लास्ट लास्ट ईयर दिया था 2018 में हमारा फॉर्म था, 19 में हमारे एग्जाम्स हुए थे मई और सितंबर में।
तो जो जी, जिसने जी जो मैथ सेक्शन रीजनिंग सेक्शन बहुत अच्छे से कवर कर लिया था, उसका यार बहुत आसानी से क्लियर हो गया था। जो फर्स्ट स्टेज कट ऑफ थी, कट ऑफ का क्लियर हुई, सारे पोस्ट भी क्लियर हुए थे, सारी जितनी पोस्ट थी वो क्लियर हुई थी, और कट ऑफ से बंदा काफ़ी हाई था, ठीक है। ये बात ध्यान देने वाली बात है कि आपको पहली बात मैथ और रीजनिंग ये बहुत अच्छे से कवर करना है। जैसे मेरे ही थे तो मेरे इन 55 मार्क्स में अबाउट 52 मैंने कवर अप किया था, मतलब एक दो क्वेश्चन गलत हो गए थे, गलत या ऊपर नीचे हुए थे, एक दो कैंसिल, एक क्वेश्चन कैंसिल भी हो गया था, ठीक है। तो ये ये इस सेक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, देखिए। और जो जीके वाला सेक्शन है वो भी इंपॉर्टेंट है यार, उसको तो छोड़ नहीं देना है, वो भी आपको कवर अप करना है। लेकिन सबसे पहले कि जो आपका सर कम से कम टाइम है तो आपको जीके जो सॉरी रीजनिंग एंड एप्टीट्यूड उसको आपको कवर अप कर लेना है तो जल्दी से जल्दी। और इसका तरीका क्या हो सकता है ये अब मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ। देखो, अगर आपका एग्जाम अभी अभी है, जस्ट रिसेंट होने वाला है, 10 से 5 दिन में, या फिर इसी स्लॉट में होने वाला, जो भी स्लॉट आया हुआ है हमारा 13 जनवरी तक आया हुआ स्लॉट ना, और इसमें होने वाला है, तो आपके पास एक सिंगल strategy है एग्जाम क्रैक करने की कि आप जितने आपका साथ प्रीवियस ईयर है तो आप उसको लगाइए, प्रीवियस ईयर लगाइए बस, और प्रीवियस ईयर टॉपिक वाइज मत लगाइए, कोई पेपर लीजिए ईयरली वाइज, जैसे इस शिफ्ट का पेपर ये था तो आप उसको लगाइए, जितना टाइम अलॉटेड है उसका उसमें लगाइए, उसमें परफॉर्मेंस अपनी देखिए, फिर अगला पेपर लगाइए, फिर अगला लगाइए। इससे क्या होगा ना कि आपको जितना आता होगा उसमें आपकी गलतियाँ एकदम नेग्लिजिबल हो जाएंगी, मतलब वो एकदम कम से कम हो जाएंगी, और गलतियाँ कम से कम हो गई ना तो आप कोई भी एग्जाम क्रैक कर सकते हो। आपने आपने यार नोटिस किया होगा कि आप कोई भी एग्जाम देते हो, जितना आप नंबर लाते हो आपको उससे ज़्यादा ही आता रहता है। बस हमें उसी गैप को फिलअप करना होता है कि जितना हमें नॉलेज है और कितना हम नंबर नंबर ला पा रहे हैं, इसी गैप को अगर आप फिलअप कर दोगे ना तो आप आसानी से किसी भी एग्जाम को क्रैक कर ले जाओगे। अब अभी अभी जब video देख लेना ना तो उसके तुरंत बाद कोई एक सेट देना, एन टी पी सी का ही, एन टी पी सी का सेट देना कोई प्रीवियस ईयर, उसमें पहले आप सेट देना, आप नंबर देखना कितने आ रहे हैं आपके, ओके। आफ्टर that इतना करने के बाद आप फिर से पेपर उठाइएगा और देखिएगा क्या क्या आपको आ रहा है। ये मैं श्योरली कह सकता हूँ कि आपको ज़्यादा चीज़ें आती रहती हैं कंपेयर टू आप जितना परफॉर्म करते हो, तो बस उसी गैप को कम करना, उसको हम जीरो कभी नहीं कर सकते, वो इम्पॉसिबल है जीरो कर पाना, लेकिन उसको हम कम कर सकते हैं, ठीक है। तो उसी के लिए होता है कि आप तुरंत तुरंत उठाइए प्रैक्टिस सर, उसको प्रैक्टिस कीजिए जिससे कि वो गैप कम हो सके। ये तो है उनके लिए जिनका एग्जाम अभी रिसेंट में होने वाला है, और जिनका एग्जाम इस स्लॉट में नहीं है, जिनका एग्जाम अगले स्लॉट में, अगला स्लॉट जब भी हो, अभी कंफर्म नहीं है कब स्लॉट होगा, तो उनके लिए ये है यार कि आप सबसे पहले जो जीके का सेक्शन है और रीजनिंग का सेक्शन है उसको कवर अप कीजिए, अच्छे से कवर अप कीजिए कि इसमें गलती हो ही ना। क्योंकि देखो यार, आज जब आप, मैं ये बता दे रहा हूँ, मतलब पिछले हमारा एक्सपीरियंस आर आर बी का है, जब हम लोग दे के आए थे एग्जाम ना, तो हमारा हंड्रेड मार्क्स का था और सीटें थी थर्टीन थाउजेंड, थर्टीन थाउजेंड। तो जहाँ भी आप देखो किसी भी यूट्यूबर से, यहाँ से वहाँ से, सबका कहना था कट ऑफ 45 जाएगी, कट ऑफ 55 जाएगी, कट ऑफ 65 जाएगी। मेरे भी काफ़ी दोस्त थे जिनकी कि पचास नंबर आ रहे थे, बावन नंबर आ रहे थे, चौवन नंबर आ रहे थे, they are sure कि they are going to selected the first stage, क्योंकि यार तेरह हज़ार सीटें हैं, पंद्रह हज़ार लोग लिए जाने हैं, इसका मतलब कितना हो गया, एक लाख तीस हज़ार पैंसठ, एक लाख पंचानवे हज़ार के आसपास लोगों को सेलेक्ट होना था, मतलब दो लाख लोगों को सेलेक्ट होना था पहले स्टेज में। और कट ऑफ लोग यही एक्सपेक्ट ही कर रहे थे, अगर दो लाख लोगों को सेलेक्ट होना है पहले स्टेज में तो कट ऑफ पचास पचपन इतनी ही जाएगी। और मेरे काफ़ी दोस्त जो कि कन्फर्म थे कि ये तो यार इसमें हो गया, आप सी बी टी टू की तैयारी करते हैं, लेकिन लेटर ऑन हुआ क्या कि जो हमारी ब्रांच थी मैकेनिकल, उसमें जो कट ऑफ गई सिक्सटी टू सेवेंटी वेरी कर गई। आप समझ रहे हो, कुछ पोस्ट के लिए कट ऑफ तो सेवेंटी थ्री चली गई थी out of hundred, okay, out of hundred. और एक दो सीटें जिसमें थी जिस कैटेगरी में उनके उनकी बात छोड़ दीजिए, लेकिन जिसमें बल्क में वैकेंसी थी उसमें सेवेंटी थ्री तक कट ऑफ चली गई थी। और जो सेवेंटी थ्री जिस पोस्ट के लिए कट ऑफ गई हुई थी ना सी बी टी टू में, उसी पोस्ट के लिए कट ऑफ मिनिमम गई। इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि जिस जो पहला स्टेज था सी बी टी वन में, उसमें जिस पोस्ट के लिए कट ऑफ हाई गई थी, सबसे हाईएस्ट गई हुई थी, उसी पोस्ट के लिए कट ऑफ सी बी टी टू में जो अगला सी बी टी हुआ उसमें मिनिमम गई। तो आप एडवांटेज देख रहे हो, जिस बच्चे ने उसको क्लियर कर लिया होगा ना <clears throat> जो पहले स्टेज में, वो अगले स्टेज में नंबर कम भी ला दे तो उसको बेस्ट पोस्ट को बीट कर ले जाएगा वो, ठीक है। यही मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ कि ऐसे जो एन टी पी सी में काफ़ी अच्छी अच्छी पोस्ट भी है और काफ़ी नीचे लेवल के भी पोस्ट भी हैं। तो आप पहले जो सी बी टी वन है, पहला सी बी टी वन, उसमें अगर अच्छे नंबर आप ला दोगे तो अब ये जान लो कि जो अच्छी पोस्ट होंगी उनकी कट ऑफ अगले स्टेज में नीचे जाने वाली है, क्योंकि इसमें या सिंपल यही होता ही है, क्योंकि पहले स्टेज में उसकी कट ऑफ हाई बन जाएगी तो मैक्सिमम लोग उस कैटेगरी उस पोस्ट के लिए डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, तो कुछ ही लोग उसके लिए कॉम्पीट ही कर रहे होंगे, तो तो जो कट ऑफ है वो डाउन आनी आनी ही आनी होती है, ऐसा होता ही है, ओके। तो इतना हुआ। तो इसके लिए आपको पहले स्टेज में स्कोर अच्छे करने हैं, और स्कोर अच्छे नहीं भी करने यार, अगर देखो आपकी अगर इस टाइम कंडीशन ऐसी नहीं है कि आप अच्छे स्कोर कर सको, तो एक एक होता है ना कि करो या मरो वाली स्थिति, कि कम से कम पहला स्टेज में यार कुछ भी करके निकालो, अगले स्टेज में पढ़ाई करके अच्छे नंबर ला लेंगे। और आपकी वो स्थिति है तो उसके लिए एक ही तरीका है पढ़ने का कि आप प्रीवियस ईयर जो आया हुआ है, अगर जल्दी से जल्दी आपका एग्जाम है तो जो प्रीवियस ईयर आया हुआ है उसको उठाइए, लगाइए, दिन रात लगाइए, ठीक है, दिन रात लगाइए उसको, बिना सोए, कम से कम सोइए, बल्कि उसको लगाइए। इससे होगा कि बहुत आप इंप्रूव कर ले जाओगे, अपना आपका जो लेवल है उससे आप बहुत ही अच्छा परफॉर्म करोगे, ओके। आप ये तीन चार दिन करके देखिएगा, आपके नंबर अपने आप बढ़ जाएंगे। यार एक्सपीरियंस मेरे पास, मतलब I have clear all, मैंने बहुत एग्जाम मैंने क्लियर किए हुए हैं, मतलब यही होता है किसी भी एग्जाम के लिए, ठीक है। तो यही तरीका है। और पहला देखो मैथ और सबसे इंपॉर्टेंट इस, इसमें यही सेक्शन है, द नंबर तो डिस्ट्रीब्यूटेड ऐसे हैं कि साठ चालीस का डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है। तो जो साठ नंबर जो जी एप्टीट्यूड और रीजनिंग है ना, उस साठ नंबर में से आप स्कोर कर सकते हो fifty five, fifty six, fifty seven, fifty eight, fifty nine, even कि आप सिक्सटी नंबर भी स्कोर कर सकते हो।
ओके, अगर आप एफर्ट डालते हो तो। लेकिन जो जीए वाला सेक्शन, जो फोर्टी नंबर का सेक्शन है, उसमें बहुत स्कोर नहीं कर सकते हो। आप खुद जानते होंगे, आप अगर आप एनटीपीसी देने जा रहे हैं और आप इंजीनियर नहीं है, मतलब कि आपने अगर इंजीनियरिंग उसकी तैयारी नहीं की हुई है, जैसे ईएससी या गेट की तैयारी नहीं की हुई है, C G L, S S C ये सब की तैयारी की हुई है, तो आप खुद जानते होंगे कि जो जो जी एस सेक्शन है उसमें बहुत स्कोर नहीं कर सकते, बहुत ज़्यादा एफर्ट डालने के बाद भी एक उसमें एक सेचुरेशन आ जाता है, उसके ऊपर आप जा ही नहीं सकते, क्योंकि वो क्वेश्चन ऐसे ही ऐसे आते हैं। यार सिंपल सी बात है, इतने पेपर होने आप देख लो, अभी पेपर स्टार्ट हो रहा है और चलेगा कई महीने तक पेपर, तो जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं वो लाखों में बनने वाले हैं, तो कुछ इंपॉर्टेंट रह ही नहीं गया है, जो भी क्वेश्चन है वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और कोई भी बंदा जीएस पूरा नहीं पढ़ सकता है, ये भी आप जानते हो, ठीक है। तो उसमें आप इसको नहीं कर पाओगे। फोर्टी नंबर से आप बहुत एफर्ट डालोगे तो थर्टी फाइव पहुंच जाओगे, बहुत मैक्सिमम टू मैक्सिमम एफर्ट डालने पे, नहीं तो फिर आप ट्वेंटी फाइव या ट्वेंटी तक अटक जाओगे। लेकिन जो सेक्शन है मैं एप्टीट्यूड एंड रीजनिंग का, वो आप बहुत ही ईजिली कवर अप कर सकते हो और आप उसमें अच्छा टच दे सकते हो यार, ठीक है। तो यही मुद्दा था। और मैंने जो मैंने जो किया था, देखो मैंने किया था कि जो एप्टी सेक्शन था, रीजनिंग सेक्शन था, वो मेरी स्ट्रॉन्ग थी, तो मैंने उसमें बहुत अच्छा स्कोर किया था। फिफ्टी फाइव से फिफ्टी टू तक मैं ले आया था, फिफ्टी टू से ज़्यादा ले आया हूँ, एक दो एक क्वेश्चन कैंसिल हो गया था और एक दो क्वेश्चन में फंसा था बस। और जो जीएस सेक्शन है उसमें उसके लिए यार मैंने जो पढ़ाई की थी, मैंने यूट्यूब में ही आप देखोगे कि नाम बता नाम पता नहीं बोलना अलाउ या नहीं है, काफ़ी फेमस चैनल है, नाम यार आप नाम मैं नहीं बोल सकता हूँ, मतलब वहीं से मैंने क्लास ले ली थी, उन लोगों से पढ़ लिया था, बहुत तो नहीं आया था मुझे समझ, पॉलिटी उनसे वहाँ से पढ़ी थी और हिस्ट्री पढ़ी हुई थी मैंने। तो पॉलिटी के एक दो सवाल हो गए थे मुझसे, हिस्ट्री के हो गए थे, फिजिक्स पहले से आती थी, पहले से मतलब क्या फिजिक्स मेरे मतलब मतलब काफ़ी इंटरेस्टिंग मुझे लगता है, फिजिक्स में आती थी पहले से। और केमिस्ट्री, और देखो मैं क्या क्या छोड़ गया था, केमिस्ट्री हल्की फुल्की पढ़ गया था, बायो एकदम मैंने छोड़ दी थी, बायो मतलब मैंने पढ़ी ही नहीं थी यार, नहीं पढ़ पाता हूँ मैं, बायो याद ही नहीं होती है मुझे, क्या कितना भी पढ़ लूँ उसे, ठीक है। तो मैंने पॉलिटी क्या क्या कवर किया था, मैं पढ़ के गया था आपका एप्टीट्यूड, एप्टीट्यूड, रीजनिंग, फिजिक्स, इतना मैं पढ़ गया था, मतलब मैंने कवर अप कर लिया था आपका फिफ्टी फाइव मार्क्स इधर और सिक्सटी फाइव मार्क्स का मैंने इधर कवर अप कर लिया था। उसका जो जो सेक्शन आपका हुआ पॉलिटी, पॉलिटी कवर अप कर ली थी, करंट अफेयर हल्का फुल्का देख, करंट अफेयर मतलब मैंने नोट्स नहीं बनाए हुए थे, मतलब वही कि एक यूट्यूब खोल के आराम से उसको देख रहे हैं दो दो घंटे बैठ के, मतलब जहाँ पे स्टोरी टाइप बताई जा रही है कि हाँ ऐसे ऐसे चीज़ें हुई हैं हुई हैं, तो वही देखा हुआ था, उससे दो तीन क्वेश्चन फंस गए थे, आराम से कवर अप हो गया था यार। जैसे कि मेरे उसमें अच्छे स्कोर हो गए थे और आप भी उसमें अच्छा स्कोर कर सकते हो, बहुत ईजिली स्कोर कर सकते हो, इसलिए मैंने ये video बनाया, इससे आप लोग की हेल्प हो जाए। और मैं भी यहाँ तक है ट्राई, मतलब एक सेशन लाने वाला हूँ अबाउट द प्रैक्टिस सेशन, मतलब पढ़ा तो नहीं सकता मैं इस टाइम क्योंकि मेरे पास इतने रिसोर्सेज नहीं है, मैं अभी बिजी हूँ अपने टेक्निकल सेक्शन में, मैकेनिकल के video बनाता हूँ मैं मेनली। तो अगर टाइम मिलेगा तो मैं प्रैक्टिस सेशन लाऊंगा, प्रॉमिस तो नहीं कर सकता लेकिन ट्राई करूँगा, ठीक है, इतना ही है। और लेकिन ये चीज़ ध्यान देना, आपकी जो सीबीटी, अगर आपके पास अगले स्टेज में अगर आपका एग्जाम है ना, इस फेज़ में नहीं है आपका एनटीपीसी, तो पहले स्टेज में आप अच्छे नंबर लाइए, क्योंकि अगर पहले स्टेज में अगर अच्छे नंबर आप ला दो तो हर कैटे हर पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हो जाएंगे। ओके, ऐसे ही होता है, मतलब उसमें प्रोसीजर यही होता है।
ओके, क्योंकि क्योंकि जो कट ऑफ बनती है वो पोस्ट वाइज बनती है, कैटेगरी वाइज। जो कैटेगरी होती है वो मतलब वैसी कैटेगरी मत समझिए, OBC generally post wise cut off बनती है। तो आप सारी पोस्ट आप क्लियर करे रहोगे पहले से तो आपको बड़ा आसान रहेगा सी बी टी टू या फिर जो अगले स्टेज होंगे उसको क्लियर करना। कम नंबर ला के भी मतलब हल्का फुल्का आगे पीछे हो जाएगा तब भी वो कंपनसेट हो जाएगा आपके सी बी टी वन से। ओके, ठीक है, तो आज का video इतना ही है and all the best to you for exam, for your exams. Okay, thank you for watching me.